गुलाम maharashtra के राजनीति में सबसे बड़ा कौन है ये हम सब जानते हैं। अभी तक गुलाम जो सिल्वर ओक में बैठ के sharad pawar जी की जो गुलामी करते थे, आज वो दूसरे को गुलाम बुला रहे। उन्होंने खुद सुबह ही बोला कि गुलाम लोगों को कोई पहचानता नहीं है, कोई गिनता नहीं है। तो आज NCP जब BJP के साथ आ चुकी है, तभी संजय राउत जी का गुलामगिरी करने का पूरा रोल ही खत्म हो चुका है, क्योंकि उन्होंने गुलामगिरी करते करते ही वो अपनी राजनीति चमका रहे थे। आज उनको गिनने वाला कोई नहीं है। आज उनका महत्व maharashtra के राजनीति के खत्म होने के वजह से सुबह से वो बौखलाए हैं। उनको मालूम नहीं पड़ रहा है कि जिस NCP की वो गुलामगिरी करते थे, जिस NCP की वो सैलरी लेते थे, आज वही NCP जब BJP के साथ चली गई है तो संजय राउत का महत्व ही maharashtra के राजनीति में खत्म हो चुका है।
एक और चीज़ है कि जब से ये सत्ता में विस्तार हुआ है, ajit pawar शामिल हुए हैं, तब से संजय राउत के अलावा शिवसेना से कोई बड़ी प्रतिक्रिया आई नहीं है, ना उद्धव ठाकरे ने बात की है, ना आदित्य ठाकरे ने बात की है, तो ये चुप्पी क्यों दिख रही है उनकी तरफ से? उनकी मीटिंग भी है।
देखिए, एनसी Uddhav Thackeray faction और कांग्रेस का कभी मन मिलाव था ही नहीं। उनका सारा धंधा या वो सारा दुकान उनका NCP के ही पे ही जोर पे चलता था। और सब अभी जब NCP ही BJP और आ, हमारे शिवसेना के साथ आ चुकी है, तभी उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे, संजय राउत ये सारे बेरोजगार हो गए, सब अनएम्प्लॉयड हो गए। इनको कोई पहचानता ही नहीं है, पूछेगा ही नहीं कोई, क्योंकि इनका सारा अस्तित्व ही पवार साहब के ऊपर था और पवार साहब की ही NCP जब आज BJP के साथ आने के बाद आज सारे के सारे राजनीतिक बेरोजगार हो गए।
हाँ, एक और चीज़ कही जा रही है कि कांग्रेस ने ऐसा संदेश भेजा है संजय राउत को कि कांग्रेस के विषय में कोई टिप्पणी ना करें, ना कांग्रेस में कुछ लेख लिखें, इस बारे में कुछ जानकारी है आपको?
इसलिए मैं बोलता हूं, ये जानकारी मेरे कान में आई है। NCP ने बोला है कि तुम हमारे से बारे में बात मत करो, कांग्रेस ने बोला है कि तुम हमारे बारे में लिखो मत। तो maharashtra के राजनीति में ये बेवारिस हो गए हैं संजय राउत, इनका कोई माए बाप ही बचा नहीं है। इसलिए सुबह का सामना जैसे कोई पढ़ता नहीं है, वैसे संजय राउत के पत्रकार परिषद आज देखने वाले लोग ही खत्म हो चुके हैं, क्योंकि जिनके साथ वो महाविकास आघाड़ी में बैठे थे, जिनके साथ वो पटना में जाके बैठे थे, उन्होंने ही बोला है कि तुम तुम्हारा मुंह मत खोलो, तो संजय राउत को सुनेगा कौन?
कांग्रेस के विधायक दल की आज बैठक है और कांग्रेस के कुछ नेता पहले ही कह चुके हैं कि अब चूंकि NCP के पास नंबर्स नहीं है और NCP के लोग काफी सत्ता के साथ चले गए तो नेता विपक्ष पे हमारा दावा बनता है, तो अगर वो दावेदारी करते हैं तो कुछ दिक्कत में आएगी MVA और ज्यादा?
नहीं, MVA ऑफिशियली खत्म हो चुकी है, क्योंकि MVA में NCP, उद्धव ठाकरे गट और कांग्रेस बन के MVA था। जब भी NCP ही अगर BJP के और शिवसेना के साथ में आ चुकी है तो भी MVA खत्म हो चुका है।
MVA को रेस्ट इन पीस बोलने का वक्त आ गया है। अभी MVA ऑफिशियल रहा ही नहीं है और सीधा सीधा विरोधी पक्ष नेता अभी कांग्रेस का ही बनेगा और ऊपर वाला मतलब विधान परिषद का भी विरोधी पक्ष नेता वो अभी शिवसेना के पास कितना रहेगा, दानवे के पास, जो कि उनके जो अंबादास दानवे, वो कितने कितने दिन भी उनके साथ रहेगा नहीं। आने वाले जुलाई के सत्र अधिवेशन में विधान परिषद का विरोधी पक्ष नेता ये भी कांग्रेस वाला ही रहेगा।
मतलब।